दोस्तों क्लास स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं UP B.ED Entrance Exam 2022 के लिए एक बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की। आप लोग कवर पेज यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल नवीनतम पैटर्न पर आधारित यह बुक है और इसमें आपको 2900 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न मिल रहे हैं, वो भी व्याख्या सहित 500 पेपर आपको मिल रहे हैं 2017 से लेकर 2021 तक कर। साथ ही साथ 15 प्रैक्टिस सेट मिल रहा है दोस्तों, और वो भी बिल्कुल हूबहू एग्जाम के पैटर्न पर आधारित प्रैक्टिस सेट होने वाला है। इस बुक का इंडेक्स आप लोग देख सकते हैं, इसमें आपको 5 साल का प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएगा, साथ साथ 15 प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। खास बात यह है कि जो प्रैक्टिस सेट तैयार किया गया है बिल्कुल एग्जाम के पैटर्न के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। बहुत ही सटीक क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, जो बहुत सारे क्वेश्चन आपको हूबहू एग्जाम में देखने को मिलेंगे। UP B.ED practice set के साथ साथ चक्षु प्रकाशन की यूपी बीएड के लिए गाइड बुक भी आती है। आप लोग इसको मार्केट में ईजिली परचेज कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, लिंक इसका Description बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो दोस्तों, good evening to all of you. So friend, जैसा कि आप सभी को पता है, डेली शाम 7 बजे हमारे चैनल पर बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए समान Hindi का टेस्ट होता है। ये टेस्ट 1 जनवरी से लाइव होगी। इसी टाइम पर सुबह 11 बजे जीके का लाइव होगा 1 जनवरी से, और शाम 7 बजे Hindi का लाइव होगा। 1 जनवरी से सारी क्लासेस लाइव होने लगेंगी, तो आप लोग लाइव 1 जनवरी से ज्वाइन कर सकते हैं हमारी क्लास। क्वेश्चन भी ज़्यादा हम करेंगे लाइव में, अभी केवल 25 कर रहे हैं। लाइव सेशन जब करेंगे तो 50-50 क्वेश्चन का क्लास रखेंगे दोस्तों, जो कि बहुत अच्छा लगेगा आप सबको क्लास करने में। क्लास में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लेना। हर क्लास की पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप पर मिल जाती है। Telegram का लिंक आपको Description बॉक्स में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लो। क्लास की पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन किया करो, वहां पर और भी शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह और क्विज वगैरह होती रहती है हमारे ग्रुप में। तो लिंक Telegram का Description बॉक्स में है, ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 आपके सामने है, यम का पर्यायवाची होगा। यम का पर्यायवाची पूछा गया है, चार ऑप्शन दिया गया है, सूर्यपुत्र, धर्मराज, किनाश, किनाश, ये ये सभी। तो क्या हो जाएगा भाई 51 का उत्तर? 51 का राइट आंसर आपका option number D correct answer हो जाएगा। ये सभी जो हैं यम के पर्यायवाची होते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 52 है, देखिए प्रगतिशील का विलोम क्या होगा? प्रगतिशील का विलोम बताना है आपको। 52 का राइट आंसर, 52 का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, अप्रगतिशील। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये वाला। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 53 है। चलिए 53 का देखिए, पारस का तत्सम शब्द क्या होगा? बताओ भाई 53 का उत्तर दो, पारस का तत्सम शब्द। तिरपन का राइट आंसर बताइए फटाफट। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। 53 का सी हो जाएगा स्पर्श। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 54 है, अनन्य में कौन सा उपसर्ग है?
चौवन नंबर का क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, अन्न, अन्न उपसर्ग लगा है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 55 है, निर्भय का सही संधि विच्छेद क्या होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही बताएं निर्भय का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। 55 का राइट आंसर ए आंसर बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन करेक्ट उत्तर हो जाएगा, निधन भय बराबर निर्भय, और इसमें विसर्ग संधि होगी आपकी, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 56 है, पीताम्बर में कौन सा समास है? पीताम्बर में कौन सा समास है? 56 का उत्तर देना है। 56 का सी हो जाएगा बहुव्रीहि समास, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 57 है, निम्न में कौन सा अव्ययी भाव समास है? अव्ययी भाव समास पहचानिए। 57 का उत्तर क्या हो जाएगा? 57 का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ये सभी जो हैं अव्ययी भाव समास है, श्रद्धा पूर्वक, प्रतिवर्ष, आजन्म, ये सभी अव्ययी भाव हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 58 है, किसी काम में पूर्ण मन लगाने का क्या अर्थ है? 58 का उत्तर देना है। 58 का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा, दत्त चित्त। क्या हो जाएगा? दत्त चित्त। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 59 है, राग दरबारी उपन्यास के लेखक कौन है? राग दरबारी उपन्यास के लेखक बताना है। 59 का उत्तर दीजिए। 59 का डी हो जाएगा श्रीलाल शुक्ल। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 60 है, निन्यानवे के फेर में पढ़ना का क्या अर्थ हो जाएगा? निन्यानवे के फेर में पढ़ना। 60 नंबर का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, धन संग्रह की चिंता में पढ़ना। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 61 आपके सामने ये रहा, गौरी शंकर में समास बताना है। गौरी शंकर में समास कौन सा है? 61 का सही आंसर क्या हो जाएगा? 61 का डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, द्वंद्व समास है। गौरी और शंकर दोनों पद प्रधान हैं, इसलिए द्वंद्व समास होगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 62 है, चतुरानन में कौन सा समास है? चतुरानन में समास बताना है, 62 का उत्तर। 62 का बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा बहुव्रीहि। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 63 है, निम्न में से कौन स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है? 63 का उत्तर दीजिए, कौन पर्यायवाची शब्द नहीं है? तिरसठ का डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा शकुंत। क्या हो जाएगा? शकुंत। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 64 है, निम्नलिखित में कौन स्थायी भाव है? जल्दी से बता दो भाई चौसठ का उत्तर। और 1 जनवरी से क्लास लाइव चलेगी, इसी टाइम चलेगी, ठीक है। जो टाइम चल रही है क्लास की, सुबह 11 बजे जीके होता है वो उसी टाइम लाइव होगा, और शाम 7 बजे Hindi होता है तो Hindi भी इसी टाइम पर लेकिन लाइव चलेगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 64 का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, वात्सल्य।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? पैंसठ नंबर का उत्तर दें आप लोग। इस क्लास का पीडीएफ फाइल Telegram ग्रुप पर मिल जाएगा, Telegram का लिंक Description में ज्वाइन कर लेना। क्वेश्चन नंबर पैंसठ का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, चौबीस, चौबीस होती है भाई। अगला देखो क्वेश्चन नंबर पैंसठ छाछठ है, निम्न में कौन एक छंद का उदाहरण नहीं है? छाछठ नंबर का उत्तर देना है। 66 का डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा रूपक। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 67 है, किस एक के संयोग से रस निष्पत्ति के चर्चा नहीं मिलती है? सड़सठ का उत्तर देना है, बताइए सड़सठ का सही आंसर क्या है? 67 का डी हो जाएगा अलंकार। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 68 है, ऊपर से मित्र भीतर से शत्रु के लिए प्रचलित लोकोक्ति क्या है? 68 का आंसर करना है साथियों। 68 का ए हो जाएगा मुंह में राम बगल में छुरी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 69 है, निम्नलिखित में कौन शब्द अलंकार है? 69 का उत्तर दीजिए, कौन शब्द अलंकार है पूछा गया है। 69 का डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा वक्रोक्ति शब्द अलंकार है। देखिए अलंकार दो प्रकार के होते हैं, एक होता है शब्दालंकार और एक होता है अर्थालंकार, ठीक है। तो शब्दालंकार इसमें पूछा गया है, तो आपका वक्रोक्ति जो है आपका शब्दालंकार हो जाएगा। बाकी जो विरोधाभास, दृष्टांत और काव्यलिंग ये सभी आपके अर्थालंकार में आते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सत्तर है, निम्न में अर्थालंकार है। देखिए पूछ लिया गया ना, ऊपर पूछा गया शब्दालंकार कौन सा है, अब यहाँ पर पूछा गया कि कौन सा एक अर्थालंकार है, यानी कि तीन शब्दालंकार इसमें दिए गए हैं ऑप्शन में और एक अर्थालंकार है। तो 70 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा स्वभावोक्ति, ठीक है, ये आपके अर्थालंकार है। अगला देखिए, अब देखिए शब्दालंकार में वक्रोक्ति ऊपर था ही, श्लेष भी होता है और यमक भी होता है, यमक आपके शब्दालंकार में आते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 71 है, निम्न में कौन संचारी भाव का उदाहरण है? जल्दी से बताओ भाई 71 का उत्तर, संचारी भाव का उदाहरण कौन सा है इसमें से? 71 का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा गर्भ। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 72 है, विभत्स रस का स्थायी भाव है। बताओ भाई 72 का उत्तर, विभत्स रस का स्थायी भाव। 72 का right answer option C correct उत्तर हो जाएगा जुगुप्सा। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर 73 है, तुलसीदास की रचना नहीं है। तुलसीदास की रचना कौन सी नहीं है बताना है। रामचरितमानस, कवितावली, विनय पत्रिका और साहित्य लहरी, कौन सी कविता जो है, कौन सी रचना जो है तुलसीदास की नहीं है पूछा गया है। तो 73 का उत्तर हो जाएगा डी, साहित्य लहरी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? शुद्ध शब्द बताना है 74 का उत्तर।
चलिए 74 का सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा विभीषिका। अगला और अंतिम प्रश्न इस क्लास का क्वेश्चन नंबर 75 है, यदि वर्षा ना होती तो नदियां सूख जाती, इस प्रकार का का वाक्य है। 75 का उत्तर करें। इस तरीके से 25 क्वेश्चन टोटल हमने किए हैं, कितने सही है कमेंट करके जरूर बताना। क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ऑन कर लेना। और इस क्लास की पीडीएफ फाइल अगर आपको चाहिए रिवीजन करने के लिए तो लिंक आपको Telegram का Description बॉक्स में दे दिया है, वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं ग्रुप से हमारे। और Telegram ज्वाइन जरूर कर लेना ताकि वहां पर और भी बहुत सारे पीडीएफ मिलते रहते हैं, वो भी आपको मिलता रहे। तो एक जनवरी से क्लास होगी लाइव, आप लोग भूलिएगा मत ज्वाइन करना। क्लास का टाइमिंग यही रहेगी, सुबह सात, सुबह ग्यारह बजे और शाम सात बजे। पिछहत्तर का आंसर बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा, संकेतवाचक। ठीक है, इसी तरीके से क्लास को एंड करते हैं, मिलते हैं कल सुबह ग्यारह बजे वाली क्लास में। जिसने भी आज की क्लास ग्यारह बजे वाली नहीं देखी जीके की, देख लेना।